Hey, what's up everybody? My name is Karan and welcome back to my channel again. My channel name is Exam Tapri. आशा करता हूँ आप लोग बहुत बेहतर होंगे, अच्छे होंगे, अपना अपनों का ध्यान रख रहे होंगे। तो देखो यार, manipal में आपके जो मार्क्स हैं वो आ चुके हैं। लगभग एक हफ्ते के अंदर आपकी रैंक भी आ जाएगी और सेकेंड वीक से, नेक्स्ट मंथ के सेकेंड वीक से आपकी जो counselling का जो प्रोसेस है वो भी यहाँ पे शुरू हो जाएगा। तो हमेशा की तरह टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, आपको लेफ्ट में चीज़ें थोड़ा समझाता हुआ चलूंगा कि आने वाले टाइम पे अब क्या possibilities बन सकती हैं आपके मार्क्स में, तो चेंजेस क्या हैं वो भी यहाँ पे डिस्कशन कर लेते हैं। साथ ही साथ अगर आपने कमेंट किया और manipal की counselling के लिए अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं, वीआईटी की counselling के लिए, इसके साथ साथ जेई की और जैक दिल्ली की counselling के लिए आप जुड़ना चाहते हैं, तो बहुत ही नॉमिनल के मैंने चार्जेस रखे हैं। तो हमेशा की तरह लेट्स गेट स्टार्टेड। और अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब भी आप कर सकते हैं। तो देखो यार, अगर यहाँ पे देखोगे तो manipal की counselling दो हज़ार 2024, तो लास्ट ईयर तक का क्या था? देखो सिंपल सी बात है, लास्ट ईयर तक सिर्फ और सिर्फ आपकी manipal की रैंक के अकॉर्डिंग ही आपको कॉलेजेस मिल जाते थे और उसमें ट्वेल्थ का सिर्फ एक पासिंग क्राइटेरिया था कि आपको ट्वेल्थ में इतने परसेंटेज मार्क्स चाहिए और आप manipal का एग्जाम दीजिए और रैंक के हिसाब से आपको वहां पे कॉलेज मिल जाएगा। लेकिन इस साल से उन्होंने क्या किया हुआ है, इस साल से जो उन्होंने किया हुआ है, इस साल अगर आप देखोगे तो इस साल उन्होंने कहा है कि this year 50% जो मार्क्स है, 50% जो मार्क्स हैं वो manipal की रैंक है और 50% जो वेटेज रहेगा वो बोर्ड की परसेंटेज का वेटेज रहेगा। तो इसको किस तरीके से हम लोग देख रहे हैं उसको मैं यहाँ पे डिस्कशन करूंगा। पहले इनका जो नोटिफिकेशन था वो पढ़ लेता हूं मैं यहाँ पे। उन्होंने कहा है कि 50% of the weightage given to manipal score and 50% of the weightage given to 10 plus 2 score, मतलब दोनों को ही 50-50% यहाँ पे वेटेज यहाँ पे उन्होंने देने की बात कही है। तो अगर मैं थोड़ा सा नीचे आ जाऊं तो इसके बिहाफ पे ही आपकी क्या होगी, manipal का जो लिस्ट है, manipal की जो मेरिट लिस्ट है वो यहाँ पे बनेगी। तो एक अगर आप देखोगे तो इसी के बिहाफ पे हमने मोटी मोटी एक रैंक लिस्ट जो बनाई हुई है वो इसी के बिहाफ पे बनी हुई है, तो उसको आप देख के चलिए। ये एक रफ है, इसका मतलब अभी तक ये एग्जाम सिर्फ और सिर्फ manipal की रैंक के बिहाफ पे ही होता था, तो एक रफ आइडिया के हिसाब से हमने ये बनाई हुई, ठीक है। तो अगर आपके मार्क्स आ रहे हैं 200 के आसपास, ठीक है, तो अगर आपके मार्क्स आ रहे हैं 200 के आसपास तो और आपकी परसेंटेज है बोर्ड में 95, तो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आपकी जो रैंक होगी लगभग 1 से लेकर 50 तक आपकी रैंक की पॉसिबिलिटी है, ठीक है। अगर आपके मार्क्स आ रहे हैं 180, आपकी बोर्ड में परसेंटेज है 90, तो हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि लगभग अंडर 100 आपकी रैंक होने की पॉसिबिलिटी है। थोड़ा सा और नीचे जाता हूं मैं, ये अगर 170 आपके मार्क्स हैं और 90 परसेंटेज आपके बोर्ड में आए हुए हैं तो आपकी रैंक अंडर 250 के आसपास। 160 अगर आपके मार्क्स हैं, सॉरी 150 अगर मार्क्स हैं और 85 टू 90 परसेंट के बीच में है तो कहीं आपकी जो रैंक है लगभग 1000 से 1500 के बीच में होनी चाहिए। अगर आपकी जो मार्क्स है 140 हैं और 140 के साथ 85 टू 90 परसेंटेज है तो 2000 से 3000 के बीच में आपकी कहीं ना कहीं रैंक होनी चाहिए। थोड़ा सा और अगर मैं नीचे आ जाऊं तो अगर आपके मार्क्स 130 हैं और आपकी परसेंटेज 85 टू 90 है तो लगभग 3000 टू 4000 के बीच में आपकी रैंक होनी चाहिए। 120 से one, four, four thousand, one hundred twenty से अगर 85 टू 90 अगर आपकी परसेंटेज है तो लगभग 4 से 5000 रैंक, और 110 अगर मार्क्स, मार्क्स हैं और लगभग 85 टू 90 परसेंटेज है तो लगभग 5 से 6 की आपकी रैंक। और अगर आपके 100 मार्क्स हैं और 100 मार्क्स में आपको अगर सिक्स थाउ-, अगर आप 85 टू 90 परसेंटेज अगर आप लेके चलें तो आपकी जो रैंक होगी लगभग 7000 टू 8000। 90, अ, परसेंटेज अगर आपके, अ, 90 प्लस मार्क्स हैं और अगर परसेंटेज भी 85 टू 90 के बीच में है तो अप्रॉक्स आपकी जो रैंक बन सकती है वो आपके लगभग, अ, eight, eight point seven point five to eight point five thousand के बीच में। अगर आपके मार्क्स सिक्सटी परसेंट, सिक्सटी प्लस मार्क्स आपके हैं और 80 टू 85 परसेंटेज है तो लगभग 19,000 टू 24,000 और इसी तरीके से और नीचे भी आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। ठीक है, तो बता दूं मैं ये एक जो रफ आइडिया है, एक मोटा मोटा रफ आइडिया हमने यहाँ पे आपको दे दिया है कि ये आपकी रैंक हो सकती है। तो इसके हिसाब से भी आप आने अभी, अभी के लिए इनिशियली अपने कॉलेजेस आपको देख सकते हैं। साथ ही साथ बता दूं, अगर आप जुड़ना चाहते हैं इंडिविजुअल मेंटोरशिप के लिए तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां पे हमने WhatsApp ग्रुप का लिंक दिया हुआ है और, अ, Instagram का चैनल भी दिया हुआ है, तो आप डायरेक्टली हमसे जुड़ भी सकते हैं। That's all from my side guys. My name is Karan. Stay tuned, stay safe, stay blessed. Bye bye. Jai Hind, Jai Bharat, and as always, God bless you all.